अर्जुन के जीतने में एक ही रोड़ा है, एक ही व्यक्ति है जिससे माधव को भी लगता है कि ये शक्तिशाली रहा तो मेरा दोस्त, मेरा भाई युद्ध हार सकता है भगवान ने उसे कितने प्रेम से टैकिल किया है राजनेताओं को सीखना चीए, कृष्ण से कूटनीती सीखनी चाहिए जब संदी फेल हो गई और युद्ध लेकर माधव लोटे तो विदुर के घर पर सुबही सुबह कुछ महमान आए कृष्ण से मिलने आए तो विदुर के द्वारपाल ने कहा कि अंगराज करण आए है विदुर ने पूछा कि क्या मुझसे मिलना चाहते है उनसे कहिए राज्य सभा में मिलें, अम्में अपने अतिती के साथ व्यस्थ हो और अतिती भी कौन? माखंचोर द्वारपाल ने कहा जी नहीं, वो आप से मिलना नहीं चाहते वो आपके अतिती से मिलना चाहते है कृष्ण ने कहा उन्हें आदरपूरवक अंदर लेकर आओ करण आये, करण ने प्रणाम किया युद्ध में दुर्योधन की पराजय हुई हो चाहे कुछ भी हुई हो महाभारत के जिन चरित्रों में से एक चरित्र पर मैं अंदर तक फिदा हूँ उनमें से एक करण भी है क्या युद्धा है, क्या अधुद्ध करण के चहरे पर दुख और पश्चाता आपका भाव था करण ने हाज जोड़कर कहा माधव, मैं कल राज्यसभा में आपके साथ हुई बत्तमी जी के लिए अपने मित्र दुर्योधन की ओर से आपसे क्षमा मांगने आया भगवान ने कहा इश्वर तुम जैसा मित्र सब को दे, जो इतने बड़े अपराद के बाद भी ख्षमा मांगने के लिए आ जाता है असाथ मित्र सब को मिले करण ने कहा कि अगर आप मुझे थोड़ा सा भी माधव प्रेम करते हैं तो मेरे मित्र को ख्षमा कर दीजिए उसने गलती की उसे दूद के साथ ये व्यवहार नहीं करना चाहिए तो और आप जैसे दूद के साथ तो सोचना भी नहीं चाहिए तो भगवान ने कहा मैं उसे माफ कर दूँ ना लेकिन एक शर्थ है करण अंगराज ने कहा कि इसी क्षण मैं आपको अंग प्रदेश का रज दे देता हूँ मेरा शरीर ले लीजिए पर मेरे मित्र को माफ कर दीजिए क्रश्ण ने कहा शरीर देने की इतनी उतावली में मत आओ अंगराज समय तै हो चुका है सब को देना पड़ेगा तुमको भी देना पड़ेगा कर सकते हो तो इतना करो अब मैं वापिस पांड़मों के पास जा रहा हूँ हस्तिनापुर की सीमा तक मुझे छोड़ के आओ उसने कहा इससे बड़ा सभाग्य का होगा कि मैं आपको छोड़ने चलू आईए मेरे रथ में बैठिये कृष्ण ने कहा कि ठीक है मैं तुमारे रथ में बैठ जाता हूँ आपकी कार में कोई बहुत बड़ा आदमी बैठने लगे तो कभी भी ड्राइवर से गाड़ी मत चलवाना ड्राइवर से कहना तू नीचे उतर सवार बहुत बड़ा है अब ड्राइव मैं करूँगा गाड़ी खुच चलाना सबा करन ने अपने चालक से कहा कि नीचे उतर इस रथ पा ट्रेलो के का स्वामी बैठने वाला है ड्राइव मैं करूँगा और करन तो ड्राइवर का ही लड़का है सूत पुत्र है उसको तो आता ही है रथ चलाना रथ चलक का बेटा है करन रथ चलाने लगा भगवान पीछे से उतर कर करन के पास आकर बैठ गए और थोड़ी दिर बाद उसका रथ छोड़कर उसे अपने रथ पर बिठा लिया वहाँ भी वही रथ चलाने लगा अब भगवान ने उससे बाची शुरू की देखिए कितने बड़े कूट नितिग्ये हैं ये कनया दिखते भोले हैं लेकिन परम चालू इनको पता था कि एक ये आदमी है जो फजीता करेगा इसका मनोबल तोड़ो पहली बार करण को ये पता चला जो भेद उनने बताया हरी बड़े प्रेम से कर धर कर ले चड़े उसे अपने रथ पर रथ चला परस पर बाद चली शम्दम की तेड़ी घाद चली शीतल हो हरी ने कहा हाए अब शेश नहीं कोई उपाए करन अब कुछ बचा नहीं हो विवश हमें धरुदर ना है अब तो हमें ये धनुश उठाना पड़ेगा क्षत्री समूह को मरना है मैंने कितना कुछ कहा नहीं विशबान कहां तक सहा नहीं पर दुरियो धन मतवाला है कुछ नहीं समझने वाला है चाहिए उसे बसरण केवल सारी धरती की मरण केवल ये जो एहंकार है कि मैं कुछ नहीं दूँगा क्या बोला दुर्योदन पांच गाव मानने पे सुच्य ग्रम नईवदास्यामी बुनया युद्धे नकेशव हे केशव तुम पांच गाव मांगते हो मैं सुई की नौक के बराबर भी जमीन नहीं दूँगा हेवीर तुम ही बोलो अकाव बिना पार्शल हुए बोलना करण से पूछ रहें क्या वस्तु बड़ी थी पांच ग्राम पांच ग्राम ही तो मांगे थे वह भी कौरव को भारी है मत गई मूड की मारी है दुर्योधन को बोधू कैसे इस रण को अवरोधू कैसे सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा बाहर शोनित की तप्तधार भीतर विद्वाओं की पुकार निशश्न विशश्ट बिल लाएंगे बच्चे अनात हो जाएंगे चिंता मैं क्या और करूँ शांती को छिपा किस ओट धरूँ सब राह बंद मेरे जाने अब पासा फैंका पहले तुम आहौल बनाया कि तुम सम्मरोगे बेटा तू भी मरेगा और तेरा यार भी एक तरीका है बचने का सब राह बंद मेरे जाने अहां एक बात है यदि तू माने देखो कैसे फुसला रहे हैं तो शांती नहीं जल सकती है समरागनी अभी टल सकती है पा तुझे धन्य है दुरियो धन तू एक मात्र उसका जीवन तेरे बलकी है आस उसे तुझसे जैका विश्वास उजे तू संगन है उसका छोड़ेगा वेक्योनन से मूँ मोड़ेगा जब तक तू उसके साथ है वो लड़ाई नहीं छोड़ सकता बस ऐसा कर तू से छोड़ दे क्यों क्या अगट नहीं है घटना कराल एक बात बताओं तुझे कर्ण एक बड़ी कराल घटना इस खांदान में हो गई है तुझे पता नहीं है तू प्रता कुक्षि का प्रता मतलब कुंती तू कुंती कोख का प्रतम लाल तू कुंती का पहला बेटा है ये पहली बार कर्ण को स्वेम भगवान शिकर्ष्ण ने बताया है सबसे पहली बार अच्छा ये बात पहले भी बता सकते थे कभी करण तो रोज मिलता था जब 14 साल का वनवास्था तब बता देते नहीं अगर तुरुप का इक्का आ जाए तो शुरू में मत फैंको बचा के रखो फाइनल टेबिल पे काम आएगा अब करण को बता रहे हैं कि तु तो कुंदी का लड़का है पनसूत अनादर सैता है कौरव के दल में रहता है किसमत के फेरे में पढ़कार का प्रेम सदा बसा दुश्मन के गर्ल निजुबंध मानता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को पर इसमें दोष्न तेरा है तेरा कोई दोष्न नहीं है अब कहा मान इतना मेरा अब इतनी मान चल होकर संग अभी मेरे जहां पांच भराता तेरे कहते हैं एक काम गर अब मेरे रचपे से उतरी मत अब मैं हा करा हूँ और सीधा वहीं जाकर रुके का जहां तेरे पांच भाई है जिसको जिन्दगी में किसी ने भाई नहीं कहा जो मा की एक पुकार के लिए जीवन वर तरसा है उसको जिन्दगी का सबसे बड़ा प्रलोभन दे रहा है हमारा काना क्या कह रहा है बिचुडे भाई मिल जाएंगे सब मिलकर मोद मनाएंगे कुंती का त्यूही परम तने जेष्ट बल बुद्ध शील में परम सेष्ट और क्या करेगा पदत्राण भीम पहनाएगा भीम तरे को चपल पहनाएगा कैसे कैसे लालचे कैबिनेट मिलेगी और उसमें भी कोई छोटा मोटा मिनिस्टर नहीं सीधा ही प्राइम मिनिस्टर पदत्राण भीम पहनाएगा धरमादिप युदिष्टिर चमर डुलाएगा तेरे दरबार के बाहर कौन खड़े होंगे पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे जो तेरा लोग तुझे पहचानेंगे असली स्वरूप को जानेंगे खोई मणी को जब पाएगी आखरी दाव जो मारा है खोई मणी को जब पाएगी कुंती फूली न समाएगी क्या लालच है क्या लालच है कुर राज स्वयम जुक जाएगा संसार बड़े सुख में होगा कोई न कहीं दुख में होगा सब गीत खुशी के गाएगे तेरा स्वभग्य मनाएगे और आखरी में ऐसी बात कहता है और कौन दुनिया को जो देता है वो भीक मांग रहा है मेरे कनया को प्रत्वी की आख टालने के लिए भीक मांगनी पड़ी कुरुराज समर्पन करता हूँ पूरा राज्य कुरुराज समर्पन करता हूँ सामरज समर्पन करता हूँ यश मुकुट मान सिंगासन ले बस एक भीक मुझे को दे दे कौरब का तजरन स्रोक सखे भूका भावी हर शोक सखे ये तो कनईया है जो इतनी स्ट्रेटेजी अपनाते हैं किसलिए तेखो ये बड़ा कहरा गरीजित है इसको समझो इस दाव को चलने में कृष्ण का कोई नुकसान नहीं है अगर करन इधर आ जाता तो तो महाबारस समप तो जाती और एक ऐसा युद्धा जो सुबह दुपेर शाम इसी बात की कसम खाता था कि अरजुन को मारना है इन पांडवों को मारना है इसके कलेजे में ये बात डाल दोगी ये तेरे भाई हैं तो जब युद्ध लड़ेगा तो थोड़ा तो हाथ कहाँ पेगा थोड़ा तो दिल के अंदर कुछ दुग दुग पैदा होगी शत्र की मानसिक्ता को कम जोर करना शत्र की मानसिक्ता पर प्रहार करना ये काम है लेकिन क्रश्न की इस कथा में थोड़ा इस्मरन करनका भी कर लो कि उस जैसा कोई आदमी भ उप्रादे और खुल के कहदे ए रिड़ी करण का रोम रोम जानते सत्य यह सूर्य सोम तन्मन दुरियोधन का है यह जीवन दुरियोधन का है और दो पंक्ति जो कहीं है करण ने मैं उसकी ध्रड़ता को और उसके समर्पण को प्रणाम करता हूँ सुर्पुर से भी मुख मोड़ूंगा के शव मैं उसे न छोड़ूंगा ये जो चरित्र है कृष्ण का योजना बनाने का पहले कुंती को भिजा जाओ बता के आओ कि तुम उसकी मा हो मा ने कहा कि मैं तु वापिस आजा तो उसने एक वरदान दिया मा को मा ने कहा अभिलाश लिये तो बहुत बड़ी आई थी पर आस नहीं अपने बलकी लाई थी था एक वरोसा यही कि तु दानी है अपनी अमोग करुणा का बड़ा अभिमानी है उसने भी कहा मा मैं तुझे वचन देता हूं कि तेरे पांच बेटे जीवित रहेंगे इसका मतलब है कि करन ने कहा कि युद्ध के बाद पांच बेटे जीवित रहेंगे अरजुन के अलाबा किसी पर हत्यार नहीं उठाऊंगा अरजुन मिलेगा तो छोड़ूंगा नहीं अरजुन मर गया तो युद्ध समाप्त करवा दूंगा तब भी तेरे पांच बेटे जिन्दा रहेंगे खुल कर कहूंगा ये मेरी मा है और अरजुन का दाव चल गया मा तो तुझे पता और मुझे पता कि हम मा बेटे हैं तेरे पांच बेटे जिन्दा रहेंगे जा मा मैं तुझे बढ़ दान देता तु दान दानत रही किन तु क्यों माता पुत्र ही रहेगा सदा जगत में दाता मैं ही देता रहूँगा दुनिया तो उससे सदा सभी कुछ लेगी पर क्या माता भी उससे कभी कुछ देगी मैं एक कर्ण अतेव मांग लेता हूं बदले में तुझको चार करण देता हूँ छोड़ूँगा मैं तो कभी नहीं अरजुन को तोड़ूँगा कैसे स्वयम पुरातन प्रण को पर अन्य पांडवों पर मैं कृपा करूँगा पाकर भी उनका जीवन नहीं हरूँगा और जिनोंने महाबारत पड़ी है उन्हें पता है कि जब करण सेनापती बना उस दिन उसने चारों पांडवों को पांच बार पकड़ के छोड़ दिया भीम तो उसके रत के आगे आके नत्य करने लगा गुस्से में रोता हुआ कि मुझे अपमानित करके छोड़ता है मैं क्षत्री हूँ मेरा वद कर मुझे मार दे और गालिया बखने लगा तू सूत का पुत्र है तुझे क्या पता कैसे लडा जाता है भीम के रत को तोड़ दिया अपने तीरों से करण ने उसी करण को इनों ने जो पीछे खड़े मुस्कूर आ रहे हैं बिना शस्त्र के मरवा दिया उसके हाथ में कोई धनुष्णी और मरवा दिया अर्जु से का मार अभी मार आपको लग सकता है कि ऐसा क्यों हो गया यही कृष्ण है जो कूटनीती को इस प्रकार अन्योजित करते है कि उसका तरक भी साथ साथ देते है रश्मिरती में मेरे पिता में मेरे बाबा हमारे खांदान के बड़े दिनकर कहते हैं कि विपद में करण को यों ग्रिस्ट पाकर सराशन हीन अस्तव्यस्त पाकर जगा कर पार्थ को भगवान बोले खड़ा क्या देखता है मौन भोले सराशन तान बस यही अवसर यही है तान मार इसको घड़ी फिर और मिलने की नहीं है विशक कोई बान बान कोई गले के पार कर दे अभी ही शत्रुका संगार कर दे क्या कह रहें क्रिष्ण सोचो क्या कह रहें धर्म की धुरी लाने वाले जिन्होंने पैदा होने से पहले यह कहा था कि भईया जब जब धर्म की हानी होगी तब तम मैं आऊँगा यदा यदा ही धर्मस्य गलान इर भवती भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानम स्रजाम में हम धर्म की स्थापना के लिए आए हैं और निहत्य को कह रहे हैं मार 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 ये क्या है ये अधर्म है कि धर्म है अब मैं तर्क दे रहा हूं कृष्ण की ओर से जो कृष्ण ने उस समय तर्क दिये होंगे कहते हैं शमण कर विश्व गुर की देशना यह है विजय के हे तो आतुर एशना यह है सहम उठा जरा कुछ पार्त कामन विने में ही मगर बोला अकिंचन नरोचित किन्तु क्या यह कर्म होगा मलिन इस से नहीं क्या धर्म होगा हसे केशव व्रथा हट ठानता है अभी तु धर्म को क्या जानता है कहूं जो पाल उसको धर्म है यह मैं जो कह रहा हूं वो कर खनन कर शत्र का सबकर्म है यह क्रिया को छोड चिंतत में फसेगा उलटकर काल तुझको ही गसेगा यह जो हम को सिखाते हैं कि हम दूसरे की सीमाओं का अतिक्रमन करके घर में जाके ना मार के आए इनको पूछो कि जिस समय हिंदुस्तान के चौराहों पर बंप भटते थे इनको पूछो कि जम्मू कश्मीर में जाते हुए हमारे CRPF के जवानों के मुँपर मद्दान के समय जाते हुए यह लफंगे चाटे मारते थे इनको पूछो कि पड़ोसी के भीक मिले हतियारों से हिंदुस्तान की मा बेटियों को आतंकित करने वाले और केसर की éक्यारी में बारूत भरने वाणों को सीमा के अंदर पार घुजके मारा जाए कि न मारा जाए देश का एक एक बच्चा कहेगा कि मारा जाए नहीं जब पार्थ को देखा सुधरते हर्दै में धर्म काटक ध्यान धरते समय के योग्य धीरज को सजोकर कहा राधे ने गभीर होकर अब करण बोला हर पापी हर अनाचारी हर दुष्ट जिसने दुष्टता में साथ दिया है वो ज्यान देने लगता है बूल गया अरजुन के कौन ज्यान दे रहा है अरजुन के अंदर भक्ती मनुष्यता भावना सब पैदा हो गई नरोचित धर्म का कुछ काम तोलो बहुत खेले जरा विश्राम तोलो भसे रत्चक्र को जब तक निकालूं धनुष्धारन करू प्रहन समालूं रुको तब तक चला ना बान फिर तुम खरन करना कर सको यदि प्रान तुम नहीं अर्जुन शरण में मांगता हूं समर्थित धर्म से रण मांगता हूं करन कहता है कि धर्म से युद्ध करो कृष्ण मुस्कराई कि बेटा अब थसा के अब मैं तुझे धर्म समझाता हूं है ना उपस्थित देखो न्यायार्थ अरिको निहारा पार्थने हो खिन अरिको अर्जुन का तो सौफ्ट्वेर हैंग हो गया इसे मारूं कि यह जो कह रहा है धर्म वो पालू और जब सौफ्ट्वेर हैंग हो जाए तो क्या करना चीए जब तुझ से ना सुल्जे तिरे उल्जे उवे धन्दे भगवान के इंसाफ पर सब छोड़ दे बंदे खुद ही तेरी मुश्किल को वो आसान करेगा जो तू नहीं कर पाया वो भगवान करेगा उपस्तित देख यो न्यायार्थ अरिको निहारा पार्थने हो खिन हरिको मगर भगवान किंचित भी न डोले अभी तक तो हस रहे थे मुस्कुरा रहे थे कर रहे थे मार जैसे ही करण ने धर्म बोला भगवान के अंदर से आग निकली कुपित हो वज्रसी यह बात बोले प्रलापी हो उजागर धर्म वाले बड़ी निष्ठा बड़े सतकर्म वाले मरा अन्याय से अभिमन्यु जिस दिन कहां पर सो रहा था धर्म उस दिन हलाहल भीम को जिस दिन पड़ा था कहां पर धर्म उस दिन यह धरा था लगी थी आग जब लाक्षा भवन में हसा था धर्म ही क्या तब भवन में और एक पंक्ती बेटे पे आ जाए पत्नी पे आ जाए और मा पे आ जाए तो खून खोल जाता है अरजुन का खून खोला रहे है भगवान मेरे सभा में द्रोपदी की खीच लाके सुयोधन की उसे दासी पताकर सुवामा जाति को आदर दिया जो बहुत सत्कार तुम सब ने किया जो नहीं वह और कुछ सत्कर्म ही था उजागर शील भूशित धर्म ही था पाल से खीच कर तेरे दोस्त का नीच छोटा भाई लाया था और तेरे उस तथाकतित मित्र ने अपनी जंगा पर हात मारा था कि यहां बैठाएगी उसी दिन पै हो गया था कि इस जंगा पर धर्म युद्ध के खिलाफ चोट पड़ेगी जो युद्ध जानते हैं वो सब जानते हैं जुए में हार कर धनधाम जिस दिन हुए पांडव यती नश्काम जिस दिन चले वनवास को तब धर्म थावे शकुनियों का नहीं अपकर्म थावे है और कोई अपकर्म नहीं होता कोई नहीं यह जो रणनीतिकार क्रश्ण है खांडव दहन हुआ आप सबको पता है आग लग गई आग बुजी नहीं इंद्र से भी नहीं बुजी तो इंद्र ने अपने बेटे से कहा अर्जुन से कहा कभी बुझा सर्पों ने कहा कि बुझा अर्जुन ने बादलों में तीर मारा और बादल बरसे जब पुरुशार्थ आ जाता है तो तीर आदमी ऐसे ही मारता है कभी बादल में मारता है कभी जमीन में मारता है पिता में भीश्म जब पड़े हुए थे शर्शया पर उनके मुझ से निकला पानी कोई सोने के मटका लाया कोई चांदी के मटके लाये उन्हें अरजुन की तरफ देखा कि पड़तोते पानी अरजुन ने तीर मारा प्रत्वी पे पुरुक्षित्र चले जाईए आज भी आपको मिल जाएगी वो नदी जहां जमीन का इस्तर थक वहां तक तीर गया और साइंस देखिये तीर की ड्रिलिंग देखिये कि उतनी ही तेजी से गया और धार उतनी ही आई जो पिता में भीश्म के होटों तक आई आज भी अर्जुन के तीर से निकली हुई इस नदी को हमारे उत्तर भारत में बान गंगा कहा जाता है कभी दर्शंगर के आईए उसमें